मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। जी हाँ साथियों, बिल्कुल सही सुना आपने, कोशिश नहीं, मेहनत करने वालों की। बिल्कुल हार्ड वर्क करिए और लाइफ में जो चाहते हैं वो सब हासिल करिए। सभी हमें पहले तो टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लें जिससे आपको सारी क्लास मिल सके। और सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं कि आज आपका प्रैक्टिस सेट होगा जिसमें पढ़ाया नहीं जाएगा आगे, बिल्कुल आगे कुछ नहीं पढ़ाएंगे, सिर्फ अभ्यास प्रश्न होगा, ठीक है। तो आ गए हो सभी, चलें प्रैक्टिस के लिए तैयार हो? बताइए, जवाब दीजिए, पहला प्रश्न आ चुका है, जवाब दीजिए पहले सवाल का। क्या कहता है? वो रेखा जो वृत्त को केवल एक ही बिंदु पर स्पर्श करती है वो क्या कहलाती है? बताइए। ये मैं सब एक बार हल करा चुका हूं, आज मैं कोई सवाल का जवाब क्लास में नहीं देने वाला हूं। इन सब का जवाब आपको Telegram channel पर क्लास खत्म होने के एक घंटे के अंदर हल करके पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा। बहुत अच्छा, वेरी गुड। पंकज सिंह, राहुल कुमार, अंकित कुमार, श्वेता अग्रहरी। देखिए थोड़ी सी बात बता दूं आपको, ये एक वृत्त है यानी सर्कल। वह रेखा जो वृत्त को केवल एक ही बिंदु पर स्पर्श करती है, जैसे ऐसे ऐसे अगर स्पर्श करते हुए चली जाए तो एक ही जगह स्पर्श कर रही है, तो क्या कहलाती है? क्या होगा? स्पर्श रेखा। चलो अगले का जवाब दो फटाफट। वन का सी आ रहा सोनम का, ऋषभ वेरी गुड, सचिन, शिल्पी। हाँ, सभी को pvrstudy परिवार की तरफ से रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं, क्योंकि आज भी रक्षाबंधन है कई जगह। वृत्त की परिधि के किन्हीं दो बिंदुओं को प्रतिच्छेद करती हुई रेखा क्या कहलाती है? बताइए। वृत्त की परिधि के किन्हीं दो बिंदुओं को प्रतिच्छेद करती हुई रेखा क्या कहलाती है? ऐसे किन्हीं दो बिंदुओं को प्रतिच्छेद करती हुई, भाई ऐसे भी जा सकती है क्या? नहीं, हाँ ऐसे भी बोल सकते हो। बताओ क्या होगी? लंब रेखा, त्रिज्या, स्पर्श रेखा या छेदक रेखा? जवाब दीजिए, इनका सही जवाब आपको Telegram channel पे मिल जाएगा।
राधा कृष्णा, ठीक है, जो नहीं पढ़े कोई बात नहीं, आगे आप पढ़ लेंगे। हर तरह के प्रश्न आज होंगे, प्रैक्टिस सेट होगा। बताइए, अगला जवाब दीजिए, बहुत आसान है ये। इसमें कह रहा निम्नलिखित में से कौन बृहत कोण है। इसमें थोड़ा सा कुछ गलत भी है, ठीक है, तो इसमें बताना है कौन बृहत कोण है। नब्बे से कोई मतलब नहीं, गलत छपा है। बृहत कोण, रिफ्लेक्स एंगल, छत्तीस नंबर है, ये कोड नंबर है, क्वेश्चन के पीछे मत जाना, कोड नंबर है। धीरज, अनुज, मोहम्मद हसन, वेरी गुड। आइए कोड नंबर छत्तीस। देखो भैया, बृहत कोण की बात करें तो ये तो समकोण है, ये ऋजु कोण है, ये संपूर्ण कोण है, यानी ये बृहत कोण है, तो छत्तीस सी सही है। स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, जरूरी है जिनको सिस्टम से पढ़ना है। जवाब दीजिए, निम्नलिखित में से कौन अधिक कोण नहीं है? सवाल के साथ जवाब देंगे भैया, याद रखना। सैंतीस नंबर है, अगर ए सही है तो सैंतीस ए लिखोगे आप, आप 180 अंश नहीं लिखोगे, ऐसे नहीं लिखना, बिल्कुल गलत तरीका है। आप ये बताओगे बस। सैंतीस नंबर अधिक कोण नहीं है भैया, ये अधिक कोण नहीं है पहला नंबर तो, क्योंकि ऋजु कोण है, स्ट्रेट एंगल है, और बाकी सभी अधिक कोण है। जवाब दीजिए अगला अड़तीस। कह रहा है यदि एक वृत्त की त्रिज्या 14 सेंटीमीटर है तो इसका व्यास क्या होगा? ये एक सर्कल है, इसका रेडियस दिया है मान लो 14 सेंटीमीटर, आपसे डायमीटर पूछा है, यानी हम इसे ऐसे भी खींच सकते हैं डायमीटर, ये वाला मान लो, ए बी पूछा है, मान लो ओसी दिया है। अड़तीस नंबर है नंदलाल साहू, वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलिए ट्राई करिए, बताइएगा, इसका आंसर टेलीग्राम पे मिलेगा। सारे का जवाब नहीं दूंगा यहाँ पे।
इनका जवाब विस्तृत आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, जिनमें थोड़ा सा ज्यादा बड़ा कहानी है। हाँ? क्यों बड़ा नहीं है, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं बता देता हूँ लो, लेकिन सब नहीं बताऊंगा। कह रहा है एक वृत्त की त्रिज्या चौदह है तो व्यास क्या होगा? भाई साहब ये सूत्र होता बाबू, व्यास बराबर दो गुणा त्रिज्या होता है, तो त्रिज्या चौदह है तो अट्ठाईस सेंटीमीटर होगा, यानी ये इतना चौदह है तो इसको पूरा मिलाओगे तो ये पूरा अट्ठाईस हो जाएगा, और ये भी अट्ठाईस होगा, ये भी अट्ठाईस होगा। व्यास तो वही है ना, सभी रेडियस हैं बराबर होती हैं, किसी भी वृत्त की सभी त्रिज्याएं सभी व्यास बराबर होते हैं। थर्टी नाइन नंबर बताइए, जवाब दीजिए। निम्नलिखित में से कौन संपूर्ण कोण है? कौन संपूर्ण कोण है बताओ भैया। वेरी गुड। संपूर्ण कोण यानी कंप्लीट एंगल एक ही होता है, वो 360 अंश, सबसे बड़ा कोण। आप कहोगे थर्टी नाइन सी, ये सही है, ठीक है। आगे चले, यहां पे मैं चिन्ह लगा के नहीं रखूंगा, बता दिया बस जान जाओ। देखिए आज त्योहार है रक्षाबंधन का, कल भी है, तो बहुत से कैंडिडेट सब गांव गए हैं, घर गए हैं, दूर दराज में जहां इंटरनेट नहीं है, मोबाइल में नेटवर्क नहीं है, तो आज संख्या नहीं जुड़ेगी, मुझे पता है पहले से। बताइए, जवाब दीजिए। अगला कह रहा है कि 45 अंश का कोटिपूरक कोण है। 45 अंश का कोटिपूरक कोण, संपूरक और कोटिपूरक आपने सुना होगा, है ना, कंप्लीमेंट्री एंड सप्लीमेंट्री एंगल। हम्म, कोटिपूरक एक होता है समपूरक, समपूरक समकोण से संबंधित है ना, उसका उल्टा होता है। देखो भैया कोटिपूरक संपूरक में इन्हीं दोनों की कहानी होती है, इन्हीं दोनों की। अगर कोटिपूरक बोले तो छोड़ो पहले इनको, संपूरक पे आ जाओ। संपूरक और समकोण दोनों एक जैसे हैं, तो ये संपूरक नहीं है, ये है तो वैसे कुछ नहीं, लेकिन इससे संबंधित है कोटिपूरक से ये संपूरक, यानी ऐसा समझो अगर कोटिपूरक बोलेंगे तो दो कोणों का योगफल 90 होना चाहिए, वो कोटिपूरक होता है। अगर 45 का कोटिपूरक पूछ रहा है तो 45 से, सॉरी 45 को 90 से घटाओगे 45 आएगा, इसका आंसर 45 होगा। ठीक। अगर कहा जाए कि 25 का कोटिपूरक बताओ तो 25 अंश का कोटिपूरक कोण बताओ, तो मेरे भाई 25 अंश का कोटिपूरक 90 से 25 घटा लो, 65 आएगा। कितना आएगा? 65। ठीक है, कोई डाउट किसी को नहीं ना? कोई डाउट है तो बताओ। 45 अंश का कोटिपूरक कोण नहीं, चलें आगे। चलो, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या 8 से पूर्ण विभाजित है? बताइए, कौन संख्या 8 से पूर्ण विभाजित है? Saurabh, Sameer Khan, Jitendra, very good, Pranjal Mishra. भैया रक्षाबंधन तो कल है कहते हैं लोग, कुछ कह रहे हैं कल है, कुछ कह रहे हैं आज है। क्या कह रहे हो आप लोग? आज है कल? कल सुबह तक है ना, रात 9 बजे के बाद शायद था, तो सुबह सुबह मनाया जाएगा। चलो, ये लिखित में से कौन सी संख्या 8 से विभाजित है? यहां पर आगे रहेगा निम्न, निम्नलिखित। बता भाई 8 नंबर में। चलो देखो भैया, अगर इसमें सी आप कहते हो ये वाला, तो आप लिखोगे 8 नंबर, ठीक है, ऐसे 8 ए या 8 बी या 8 डी, ऐसे कमेंट करोगे।
राधा कृष्णा, क्लास में सौ बार बोलता हूँ टेलीग्राम पे ज्वाइन करिए क्लास के बारे में जानकारी के लिए, नहीं करेंगे तो वैसे करते रहिए कमेंट, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। नाम भी ऐसे ऐसे रखते हो आप लोग कि बोलने में भी थोड़ा बहुत वो लगता है। अरे ढंग का अपना नाम रखिए तो ठीक है, कुछ बोल सकें आपको। अब राधा कृष्णा जी को हम क्या बोलें बताइए, क्या ही कहूँ। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या चार से पूर्णतः विभाजित नहीं है बताइए। अगर चाहते हो कि मैं आपका नाम बोलूं या कोई आपका जवाब दूं तो अपने नाम से कमेंट करोगे। उल्टा पुल्टा कोई नाम रखोगे, भगवान का नाम रखोगे, देवी देवताओं का मैं नहीं बोलने वाला हूं, क्योंकि मैं उनको कुछ नहीं बता सकता हूं, वो मुझसे बहुत बड़े हैं। ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या चार से पूर्णतः विभाजित नहीं है? देखिए चार का विभाज्यता नियम सबको पता है कि अगर कोई संख्या, अगर कोई संख्या का जो लास्ट का, जानते हो कि नहीं, दो अंक उससे मिला करके बनने वाली संख्या अगर चार से पूरी तरह से विभाजित हो जाती है तो पूरी संख्या चार से विभाजित मानी जाती है। अगर ऐसा नहीं होता है तो नहीं मानी जाती है। सिंपल सा फंडा है। ठीक है। कह रहा कि निम्नलिखित में से चार से पूर्णतः विभाजित नहीं है, तो नहीं है वाला कौन है? देखो अड़तालीस, चौसठ, चौवालीस, ये सभी चार से कट जाएंगे, ग्यारह नहीं कटेगा, यानी ए वाला सही है, फोर ए बोलोगे आप। ठीक है। ये बच्चों का फीडबैक है, बगल में व्हाइट एंड ब्लैक, थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, क्या दिख रहा है आपको कि नहीं? देखिए क्वेश्चन नंबर के साथ अगर जवाब देंगे तो ठीक है, नहीं तो फिर ऐसे करते रहें। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए लिखते क्या है, एक यूजर लिख रहे हैं कि सर हमको बहुत कम आता है ganit, सर आप बहुत अच्छे सर हैं, सर आपको जन्म देने वाली माँ को लंबी खुशी दे, लंबी उम्र दे, सर आपको कमजोर इंसान को ganit में मजबूत बना दे रहे हो, आपकी जिंदगी खुशहाली से भरी रहे। बहुत बहुत धन्यवाद आपको इतना अच्छा लिखने के लिए। दूसरे यूजर क्या लिखते हैं कि फर्स्ट क्लास सर हमने देख लिया, बहुत ही अच्छा है और इंटरेस्ट भी लग रहा है, बोरिंग नहीं फील हो रहा है, टाइम भी पता नहीं चल रहा है कब समय खत्म हो गया। Thank you and grateful thanks.
दिख गया सभी को? चलें आगे। चलिए, तो ये बच्चों के फीडबैक हैं जो कि आप लोग भी अपने विचार कमेंट कर सकते हैं वीडियो में। जवाब दीजिए अगला टू नंबर में। टू नंबर में जवाब दीजिए। तीन छः नौ का लघुत्तम समापवर्त क्या होगा? लघुत्तम समापवर्त को शॉर्टकट में एलसीएम बोलते हैं, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। बताइए। देखो भैया, मैंने बताया था कि एलसीएम अगर ऐसी सीरीज है जिसमें छोटी संख्या से बाकी की सभी संख्याएं पूर्णतः विभाजित हैं तो ऐसी कंडीशन में उनका एलसीएम सबसे बड़ी वाली संख्या होती है। ऐसा है क्या? नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है। अगर इनके एचसीएफ की बात होती तो फिर सबसे छोटी संख्या एचसीएफ हो जाती, लेकिन एलसीएम में ऐसा कोई जुगाड़ होता नहीं। इनका एलसीएम होगा अठारह। क्या होगा? अठारह। तीन नंबर में जवाब दीजिए। समीर खान, आपके कमेंट करने का तरीका गलत है, बिल्कुल गलत है। दो नंबर में अगर डी सही है तो आप बोलो, सॉरी तीन में तो तीन डी कमेंट करेंगे, ये तरीका है। अगर ये वाला सही है तो आप बोलोगे तीन बी, ये तरीका सही है। आप सारे क्वेश्चन का आंसर कमेंट में नहीं लिख सकते हो, इसलिए मैंने ऑप्शन दिया है। जवाब दीजिए। इनका सही जवाब pvrstudy के Telegram channel पर क्लास खत्म होने के एक घंटे के अंदर मिलेगा। बताइए फोर नंबर में कह रहा वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड को क्या कहते हैं? बताओ भैया, वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को क्या कहते हैं? चाप कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं, परिधि या जीवा कहते हैं। कमेंट करिए।
सही जवाब आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा क्लास खत्म होने के बाद। ये है टेलीग्राम का पूरा सिस्टम, इसे देख लीजिए, इसे जा करके फटाफट ज्वाइन कर लेना, नाम यही है। आगे बढ़े, रेगुलर क्लास में सब पढ़ाया गया, ऐसा नहीं हवा में चल रहा है, ये सब पढ़ाया गया, सब समझाया गया है। पांच वाला बहुत आसान है। कह रहा मध्य बिंदु से चारों ओर समान दूरी होती है किसमें? आयत में, वर्ग में या वृत्त में या त्रिभुज में? शिल्पी जी आपको ना ब्लॉक कर दिया जाएगा परमानेंट, आज लास्ट बार बता रहा हूँ, क्योंकि आप रोज क्लास में बीच में भाग के जाती हो ना, और जाती ही नहीं, उसे ढिंडोरा पीट के जाती हो, बाय मैं जा रही हूँ, फलाने में जा रही हूँ। अरे जाना तुम आराम से, काहे को सबको ग्वार मचा रही। ये पूरा क्लास नहीं देखती कभी, मैं देखा हूँ, दो तीन दिन नोटिस किया। मध्य बिंदु से चारों ओर समान दूरी होती है किसमें? भाई साहब मध्य बिंदु से चारों ओर समान दूरी वृत्त में होती है ना, वर्ग में नहीं होती, क्योंकि उसमें कुछ अलग हो जाएगा कि नहीं, वृत्त में होती है। सिक्स नंबर में जवाब दीजिए, त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल कितना होता है? ये तो आजकल ना ऐसा बचवा भी बता लेगा, जिसकी मम्मी अभी btc थर्ड ईयर में होंगी वो भी बता लेगा। चलो बताओ। हाँ कुछ गलत नहीं, सही बात है, बता लेंगे ना पक्का? ठीक है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 360 होता है का? नहीं। त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल, भाई साहब तीनों कोण होते हैं, तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है, एक परिमेय भी होती है इसकी। चलो सातवां में जवाब दो फटाफट। रेक्टेंगल का पेरीमीटर बताइए। आयत यानी रेक्टेंगल, इसका पेरीमीटर क्या होता है? किसी भी बंद आकृति के चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं, यही होता है। हम्म, हाँ देखो परिमाप का सीधा सीधा एक तरीका जान लीजिए। आजकल गांव में बहुत सारे जानवर उतापात मचा रखे हैं, खेत वोत खा ले रहे हैं, तो चारों तरफ कुल तार बाड़ी बांधा होगा। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, नहीं जल्दी दिख, दिखने को नहीं मिलता था ये, है ना। तो जो खेत के चारों तरफ तार बांधने के लिए जितना तार की जरूरत है ना, अगर चारों तरफ बंधा है तो वही खेत का परिमाप है, पेरीमीटर है। और जितनी दूरी में खेती की गई है वो क्षेत्रफल है खेत का, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट। किसी वर्ग की एक भुजा की लंबाई पांच सेंटीमीटर है तो उसकी परिमिति क्या होगी? परिमिति को परिमाप बोलते हैं या पेरीमीटर बोलते हैं? आठ नंबर में जवाब दीजिए। भाई किसी भी वर्ग का जो परिमाप है वो चार गुणे भुजा होता है क्या? चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। अगर भुजा को ए मान लें तो A plus A plus A plus A चार बार हो जाएगा चार ए, और ए का मान अगर कुछ दिया है तो चार गुणे भुजा। हम्म, तो पांच चौका बीस, पचम पच्चीस, आठ में ए सही है। नौ नंबर में जवाब दीजिए, चलिए जल्दी करिए, बताइए जल्दी। काहे को मुंह में दही जमा लिए भाई? अभी तक बड़ी बकता ही निकल रही थी, फलानी क्या कर रही हो, मुझे तो तुम्हारी बड़ी याद आ रही है। हाँ अब मैं दो तीन बात बोल दिया तो किसी को याद नहीं आ रही, खत्म हो गई याद। ऐसा कैसा प्यार है तुम्हारा, हम्म, जो इतनी जल्दी खत्म हो गया। यहाँ प्यार करने वाले कितना लात खाते हैं फिर भी नहीं सुधरते हैं, और तुम लोग तो वैसे मान गए मुंह से ही। किसी आकृति की परिमिति क्या कहलाती है? बाहरी भाग का योग, कोणों का योग, दो भुजाओं का योग, या इनमें से कोई नहीं? चलिए नाइन नंबर में जवाब हो चुका है तो सिक्स नंबर में आ जाओ। ये कोड नंबर है, क्वेश्चन नंबर नहीं। तनु, मुमताज आलम, ये प्रैक्टिस हो रहा है। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या नौ से पूर्णतः विभाजित है? जो लोग पढ़े हैं सिर्फ वही बताएंगे, जल्दी करें। सिक्स में अगर सी सही है तो आप सिक्स सी लिखोगे, ए सही है तो सिक्स ए, और डी है तो सिक्स डी। ये तरीका है, अपने आप को समझिए कितना आपको आता है। हो गया, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। इनका सही जवाब अभी हम टेलीग्राम चैनल पे सब भेज देंगे। ये फीडबैक है बच्चों के, इनको देखिए प्यार से, क्या कहते हैं लोग अपने बारे में, मेरे बारे में। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको पढ़िएगा बाद में वीडियो क्लियर करके। जल्दी करें। इनको भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में पढ़िएगा। ये सब आप लोगों के फीडबैक हैं क्लास के संबंध में, क्या विचार हैं आप लोगों के, वही। तो ये जो क्लास थी वो आज के लिए फिलहाल ख़त्म हो गई। एक बार हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं, ठीक है, एक बार हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं। हाँ, इनका सही आंसर क्लास खत्म होने के एक घंटे के अंदर टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो जो बच्चा टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किया वो जरूर ज्वाइन कर लेंगे। टेलीग्राम ऐप नहीं है तो आप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है भैया। अब तो इसका जवाब हर कोई बता लोगे, बोलो क्या है, बताइए, जवाब दीजिए। चलिए ठीक है, अगला सेकंड में देखो, अगर ए सही है तो आप टू ए कमेंट में लिखेंगे और सी है तो टू सी, ऐसे ऑप्शन बताएंगे। जल्दी करें, वेरी गुड। तीसरा बताइए, छत्तीस नंबर बताइए। एक कोड नंबर है, क्वेश्चन नंबर नहीं है। मोहम्मद हसन, यहाँ पर पढ़ाई नहीं हो रही, सिखाया जा रहा है। पढ़ाने सिखाने में अंतर होता है, ठीक है। सिर्फ पढ़ाई नहीं हो रही यहाँ पे, वो धोबी का गधा बनने वाला नहीं है प्रैक्टिस। यहाँ पर हंसते खेलते पढ़ते हैं।
निम्नलिखित में से कौन अधिक कोण नहीं है? बताओ, बताइए। अधिक कोण नहीं है, ऑब्ट्यूस एंगल नहीं है। एक वृत्त की रेडियस दी है तो आपको इसमें से पेरीमीटर निकालना है, बताओ क्या आएगा। सचिन पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। स्टडी सूरज, अगला जवाब दीजिए। 939। अ, देखिए रिपीट करने से मुझे नहीं लगता कोई मतलब है, इसका आप सही आंसर आपको टेलीग्राम पे मैं भेज दूं, यही मतलब है ना, ठीक है। तो ये मिक्स क्वेश्चन का आज एक्सरसाइज थी जो मैंने करवाया। इसमें जिनको आता है, जिन्होंने पढ़ा होगा उनके लिए बहुत अच्छा है, जिन्होंने नहीं पढ़ा या नहीं पढ़ा था वो इसे समझने की कोशिश करें। अगर आप रेगुलर क्लास में आओगे ये सब क्लियर हो जाएगा।
इसमें जिनको आता है, जिन्होंने पढ़ा होगा उनके लिए बहुत अच्छा है, जिन्होंने नहीं पढ़ा या नहीं पढ़ा था वो इसे समझने की कोशिश करें। अगर आप रेगुलर क्लास में आओगे।
4 में जवाब दीजिए क्या आएगा, फोर ए, फोर बी या फोर सी डी, क्या बताइए। ठीक है, तो आज ये प्रैक्टिस सेट था, कल भी प्रैक्टिस सेट होगा। 1 तारीख को सब रक्षाबंधन से आ जाएंगे तो आगे पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो जो रेगुलर नहीं देखे हैं क्लास उनको समझ में नहीं आएगा। आप इसके पीछे की 14 क्लास हुई हैं उनको देखें, Basic maths आपको आता है तो फिर ये प्रैक्टिस समझ में आएगा, नहीं नहीं आएगा। तो क्या कहना है आप सभी का, कुछ कहना है? इन सभी क्वेश्चन में मजा नहीं आ रहा ना, कुछ नया करवा दूं? चलो अच्छा, बहुत इंटरेस्टेड क्वेश्चन बताओ, 25 नंबर मान लो। ये बताओ संख्या 360 अंश, सॉरी 360 का 80% कितना आएगा? थोड़ा इंटरेस्टेड और मजेदार बताओ।
बताइए क्या आएगा, जवाब दीजिए। हल कर लेते हो ना, ऐसे निकालते हैं। पहले वो पूरा नंबर, फिर का की जगह पे गुणा, परसेंटेज, परसेंटेज का चिन्ह हटा के सौ से भाग करते हैं, याद रखना। एक जीरो से एक जीरो, दुफरके से दुफरका, छत्तीस गुणा आठ, आठ छंग अड़तालीस हासिल चार, आठ त्रिक चौबीस, चार अट्ठाईस, ये आंसर दो सौ अट्ठासी। कितना? दो सौ अट्ठासी, ठीक है। कोई डाउट किसी को, कोई दिक्कत नहीं? चलिए, संख्या 360 का 80% हो गया। अगला बताइए, अगर किसी परीक्षा में प्राप्तांक जो है वो 300 हो, पूर्णांक मान लो कि 900 है, तो परसेंटेज बताओ कितना होगा, बताओ। सौरभ समझ में आ रहा है? एक बार सभी हाँ बोल दो, आ रहा है? परसेंटेज बराबर ये सूत्र लगाओगे, प्राप्तांक, प्राप्तांक 300 100 से गुणा करके पूर्णांक 900 से भाग, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तीन, भैया 900 से ये तो कटेगा ही नहीं यार, ऐसे तो सही तो है ना। तीन से काटो सौ बटा तीन आएगा, तीन से भाग करोगे तो तैंतीस, सही एक बटा तीन आएगा, ये परसेंटेज, ठीक है। या फिर थर्टी थ्री पॉइंट वही लगा दो आप जो लगाते हो, थ्री थ्री वाला। कोई डाउट किसी को नहीं ना?
लिख लो जल्दी जल्दी। तो आज की क्लास यहीं पे ख़त्म होती है। किसी को कुछ कहना है क्लास के बारे में तो बताइए, कोई डाउट? संसार हर उस व्यक्ति को जगह देने के लिए एक तरफ हट जाता है जो जानता है कि वो कहाँ जा रहा है। संसार उस प्रत्येक व्यक्ति को जगह देने के लिए बिल्कुल सामने से हट जाता है अगर वो जानता है कि वो कहाँ जा रहा है। समझ रहे हो? जैसे अगर आप ट्रेन में बैठे हो, खूब अच्छी खासी भीड़ है ट्रेन में, जगह रखने मतलब जगह पैर रखने की नहीं है, भारतीय रेलवे की बात कर रहा हूँ, नॉर्मल कोच की। बाथरूम में भी लोग भरे होते चार पांच, लेकिन अगर किसी को पता चल जाए कि लगी है उसको, भाग रहा बाथरूम की तरफ जा ही रहा है वो, लोग कितना भी भीड़ रहेगी साइड उसे दे देंगे, भाई जाने दो इसे, लगी है इसके, जाने दो, है ना, जाने देते हैं ना, बाथरूम से भी निकल जाएंगे वो जो हले होंगे पहले से। लेकिन सोचो कि अगर उस भीड़ में लोगों को ना पता हो कि तुम्हें लगी है और तुम उसी में खुश मुस करने कोशिश करो इधर से उधर, उधर से उधर, तो दो चार थप्पड़ पड़ेगा, है फालतू सीधे बैठ, इतना भीड़ है कहाँ इसी में दौड़ भाग कर रहा है, है ना। तो वैसे लाइफ में होता है, जो कुछ आपको करना है ना डिसाइड करो और कर डालो, वैसी सिचुएशन बनेगी और आप कर पाओगे। लेकिन अगर आपका खुद ही लक्ष्य डिसाइड नहीं कि आपको क्या करना है, नाम लिखवा दिया btc में, ब्याह हो जाएगा इसीलिए, बाकी आगे लाइफ में क्या करना है कुछ पता नहीं है, पढ़ाई लिखाई हो नहीं रही, सिर्फ खा के सोया जा रहा है। बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जो लाइब्रेरी में जाके सो रहे हैं, एसी की हवा ले रहे हैं, मतलब बाबू पैसा दे रहे हैं, कमरा किराया अलग दे रहे हैं, कमरे में पढ़ाई नहीं हो रही है क्योंकि सेल्फ अनुशासन नहीं है ना, सेल्फ डिसिप्लिन बोलते हैं क्या इंग्लिश में, ऐसे कुछ। तो इसलिए लाइब्रेरी ज्वाइन किया, वहाँ सबकी देखी देखा पढ़ेंगे। अब वहाँ जाके इंटरनेट वाला प्यार का सीरियल देख रहे हैं बैठ के लाइब्रेरी में भी, और फिर टाइम बच रहा है सो जा रहे हैं टेबल पे खोपड़ी रख के। क्या होगा ऐसे लोगों का बताओ, समझ रहे हो कि नहीं? ऐसा है ना, तो ऐसे हो रहा है बहुत लोगों के साथ, क्या होगा? कुछ नहीं होगा फिर। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, बात को समझें, सुधर जाएं, डिसाइड करें कुछ लाइफ में और उसे कर जाएं, ठीक है। Thank you.